मैं जी दुबारा क्योंकि अवाद नहीं आदे की पहले मेरा नाम राय दिनावर है और मैं डिप्टी डिरेक्टर हो एलडिया में कोई अच्छा नौ साल से मैं एलडिया में सर्विसेश दे रहा हूं आज हम बेसिकली यह डिमांस्ट्रेशन एक लेक्चर है जेनल अबिलिटी का और जिस्ट लाइक कॉमन सेंस जैसे कॉमन सेंस जो है वो कॉमन नहीं है जैनल अबिलिटी भी हमारे मुल्क में तो कमस्गम इतनी जैनरली अवेलेबल नहीं है बहुत से लोगों में चीजें प्रॉब्लम को समझने में और उसको सॉल्व करने में बहुत ज़्यारा बाते हैं तो आज हम बेसिकली जैनल अबिलिटी जो के सी एसस में भी आती है पी एमेस में उसका कुछ पॉर्शन आता है और उसके लावा जो आपके बाकी वन पेपर हैं उसमें कोई बीस नंबर का किसी में दस का अपनी अपनी जरूरत के मुदाबिक मुद्व आपके समने एक डेटा है आपने उस डेटे को क्लेक्ट करना है अनलाइज करना है उस डेटे से आपने कुछ कुछ किंक्लूइजन निकालनी है उसे सॉल्व करना है किंक्लूइजन निकालनी है यह सारा प्रॉसेस जेनल अबिलिटी कहलाता है अब इश्यूस जो हम लोग आ education system में भी फ्लाव हैं और कुछ फ्लाव हम में अपने में भी हैं में जो फ्लाव एक यह आता है वो यह कि हम उतने अब्जर्व चीजों को नहीं करते हैं यह सारी चीजें जो हम पढ़ेंगे इसी सारे लेक्चर में जो यह सेशन होगा यह सारी चीजें आपकी रोज मरा संदगी में इस्तमाद होती हैं आप करते भी हैं लेकिन जब वो पेपर की सुरत में आपके सामने आती हैं तो फिर आपके लिए मुश्किल हो जती है अगर आगर आपको कोई कहे कि लाहोर से आपने शेख हुकुरा जाना है और आपकी स्पीड इतनी है और इतने तक्रीवर distance है तो आप अराम से बता देंगे यार घंटा सवा घंटा लग जाएगा लेकिन यही अगर वो city A से city B कह देता है तो फिर हमारे लिए मसला बन जाता है तो यह कुछ चीजें हम over the period of this session हम चेक करेंगे कि कहां पे चीजों को थोड़ा सा अब्जर्व करके आप असानी से इनको skim कर सकते हैं असानी से इसको go through कर सकते हैं पिछले सास 2016 का पेपर है से लेके 22 तक कोई साथ 6 साथ पेपर हैं जो आपको आइडिया दे रहते हैं कि किस तरह के questions इसमें आते हैं पहले हम देखते हैं कि यह जो course हम करवा रहे हैं इस course में आप को क्या क्या कितने देर का होगा कितने lectures होंगे कब-कब lectures होंगे ताके थोड़ा सा आपको प्रीफ सा एक आइडिया एक और वीव मिल जाए यह कोई course structure है थोड़ा सा कि इसमें तकरीपन बारा लेक्टर्स होंगे हर हफ़ते में दो lectures जो के Saturday Sunday preferably होंगे और छे हफ़ते यानि कि कोई डेड़ माँ का यह एक session है और इस session के दरे पहले जो दस पहले आठ चो लेक्टर्स हैं वो आपकी सारे course कवर करने पे हैं आखरी second last और last जो हैं उसमें mock exam होंगी और उससे पहले दो session में उन सब चीज़ों क रवियन तरवाई जाएगी जो हमने पढ़ लिया होगा तो यह एक चोटा सा वर्वियू है किस तरीके से यह session चलेंगे यह study plan है कि पहले lecture में क्या होगा दूसरे lecture में क्या होगा आम तो पर यह lecture तकरीपन डेड़ घंटे का होगा और इन में क्या क्या हम cover करेंगे और कैसे क कैसे चलेंगे और यूटिलिटी क्या है इस सारी चीज़ों की जो जैनल अबिलिटी आपको पढ़ाई जाएगी वह यह तो नहीं सिर्फ आपने को एक्जाम पास करना है education का basically बखसत तो यह है कि जो चीज़ें आप यहाँ पे सीखें वह अपनी रोजमरा जिंदगी में for example general science and ability जो है subject आपको भी percentage फर्स करें एक आपने कल को कोई जिला संबालना है या किसी अच्छी पोस्ट पर जाना है और आपको percentage क्या ही ना पता हो कि एक percentage जो है आपने 10% increase किसी चीज़ में करना है आपको वही पता ना हो कि आपको पता ना हो कि average क्या होती है तो यह चीज़ें आपकी ना सिर्फ आपकी परसनल लाइफ में बलके प्रोफेशनल लाइफ में पूरी कोंग के लिए बड़ी जरूरी है कि आपको इन चीज़ों का पता हो चोटीजी मिसाल है कि अगर आज पैट्रोल है तक्रीबन टू फॉर्टी एट टू फिफ्टी पता देना कि जी यह 200 का था और अब यह 25 पर जाने वाला है 10% इंक्रीज होने वाला है लेकिन यह क्वेस्चन अगर आपको लिखा हुआ पेपर में आजए तो फिर हमारे लिए दुबारा मुश्किल हो जाती है हम किसी दुकान पर जाते हैं और हम वहां पर जाके हमें पता चलता है कि जी इस पे 15% डिसकाउंट चल रहा है तो दुकानदार को हम खुद बता देते हैं कि यह इसमें से इतने पैसे कम होने चाहिए और इतनी प्राइस में मुझे मिलना चाहिए क्योंकि वहां पे हमारा जहन अकैडमी क्ली नहीं चल रहा हुता हम उसे रोज मरा जिन् होते हैं या आते हैं वो सारे हम कवर करेंगे और यह आठ टॉपिक्स हैं सातवां और आठामा का अनलिटिकल कहोगा अब एनलिटिकल बैसिकली आपका आपको एक सिचुएशन दी जातीर और उस सिचुएशन के मताबिक अपने चीज़ों को सॉल्ट करना है और एंड पे लॉजिकल है जिसमें cause and effect और assumptions है, syllogism है, conclusions है, आपने आपको दो statement दी है, आपने उससे क्या assumption draw कर सकते हैं, क्या conclusion निकल दी है, सारे लोग जो हैं, वो जी बड़े इमानदार हैं, और जो इमानदार लोग हैं, वो पाकिस्तानी हैं, तो इससे क्या conclusion निकल सकती है, वो आपने नीचे वाली statement से find out करके बतानी होती है, ना और दस्वा सेशन आपकी review होगी, एक mathematical review होगी, सारे आपकी arithmetic जो हमने पढ़ा होगा और दस्वा जो आपका होगा, वो analytical का review होगी, दो exam होंगे सो सो नंबर के, और खुद ही सेट किये जाएंगे, खुद ही हम यहां पे solve करेंगे, दो गंटे होंगे solve करने के लिए, और इसमें time थोड़ा उपर नीचे हो सकता है, वैसे normally दो गंटे में आपके solve, सो स्वाल आने चाहिएं, अच्छा आप जो issue, normally मैंने जितने अपने दोस्तों को या अपने students को पढ़ाया, जो मैं एक चीज़ बहुत ज़्यादा feel करता हूँ, वो यह कि आप हम में वो tendency नहीं है कि हम सवाल पूरा पढ़ लें, समझ लें तसलिस हैं और उसको solve करें, हमें जतनी समझ जाती है बात की, हम उतने से शुरू कर देते हैं और यह सिर्फ students का मसला नहीं है, हमारी पूरी कोंग का मसला है, इवन हमारे सियास्तदानों का मसला है कि उनको high court का order जितना समझ आता है, उतने पे वो मिठाईयां बाट लेते हैं और बात में पता चलता है कि वो उनके against जा कि जितना जिस तरह का उनको आता है और वो चल पड़ते हैं आगे तो वो काम हमने थोड़ी सी अपनी orientation थोड़ी से approach चेंज करनी है, बहतर करनी है, चेंज फिर भी neutral word है, और neutral समया आजकल नहीं होना चाहिए तो improve करनी हमने अपनी, algebra भी इसमें आयागा, क्योंकि algebra itself, अब मस थीटा, टैन थीटा जो हम समझते थे, उनकी practical implementation आपके पास मुझूद है, अगर वोई चीजें हम वहाँ पे कर दिया करते हैं, या हम से teacher करवा लेते हैं, तो वो सारी जिंदगी याद रहते हैं, यह चीजें out of this world नहीं हैं, यह practically हमें हमें हमेशा पता ही लगा कि math जो है, या फिर यह इस तरह की जो चीजें हैं, वो सिर्फ paper पे करने वाली हैं, उनका कोई काम ultimately है नहीं, और आज आपका total जो computer का system develop हुआ, वो दो boolean variables पे one और zero पे develop हो गया, तो इसकी बहुत ज़्यदा implementations हैं, इमरान खान साब का सवाल है, जी मैं general ability फिलहाल पढ़ाँगा, general science जो है, वो मेरे पास नहीं है, मैं general ability पढ़ाँगा आपको, जी, अच्छा second चोटी सी एक announcement है, वो ये के जो जिनका ADIB और चोबिस को paper है, उनके लिए जो FPSC वगरा के हैं, उनके लिए एक special session रखा जाएगा, क्योंकि ये डेटमा का session है, इसमें हम चीजों को CSS के point of view से और general point of view से लेके चलेंगे, लेकिन जो आपका assistant directors के one papers are normally, उनमें एक-एक आपके वो MC की उजारे होते हैं, आप में solving करना होता, basically आप में पहुंचना होता है उस point तक, तो हम उसको उस तरीके से लेके चलेंगे, उसके लिए लएदा session हम continuously कोई 10 दिन का एक रख लेंगे, जिसमें different होगी, हम दोनों approach सीखेंगे, दोनों से मुराद है, जितनी भी approaches है, approaches से मुराद यह है कि सवाल को आपने solve किस तरह करना है, कान को पकड़ना है, किस साइट से पकड़ना है, कान को पकड़ना है, जिससे तरह धेर सारे तरीके हैं, एक mathematical question को भी solve करने के काफी तरीके हैं, इ एक मिसाल के तोर पर यहां पर चूंकर demonstration class है, तो कोई ना कोई तो demo होना चाहिए, तो एक हम analytical का question करेंगे, अब analytical question क्या होता है, उसको पहले जरा समझ लें कि analytical है क्या, जिसको normally NTS में बहुत ज्यादा अवाम GAT के paper में fail हुआ करती थी, क्योंकि analytical हमने कभी पढ़ी नहीं थे और हमें कोई समझ भूज भी नहीं थी कि इसको करना की सरा है, तो सबसे पहले देखते हैं कि analytical होता क्या है, उसका pattern क्या है, और उसमें examiner हमसे चाहा क्या रहा होता है, तो analytical ability वले question में, पहले ही pointer नहीं चाहिए, एक आपको उपर statement दी जाएगी, कि ये दस पांच-छे लोग हैं, इन्होंने किसी trip पे जाना है, ये जी कोई एक बंदा है, वो उसने subject choose करने हैं, जैसे एवन आपने भी subject choose करने होता है, analytical ability आपने क्यों कहता हूं कि general ability हर जगा पे है, CSS कि जब आप subject choose करते हैं, तो आपको कहा जाता है कि 200 से ज्यादा, 200 numbers से ज्यादा, इस group में से नहीं choose करना, languages में से एक choose करना है आपने, total combination बनाना है आपने 600 का, हम वहाँ पे कर लेते हैं क्योंकि हमें लगता नहीं है कि ये एक सवाल है, हमें एक real everyday life issue नदर आ रहा रहता है, जब हमें वो इस तरह लिखके दे देता है, तो हमें लगता है कि यार आप ये solve नहीं होना, तो ये analytical ability भी हम हमेशा से करते हैं, इवन जब वो question आपको आते हैं कि जी, फलाने फलान के साथ नहीं जाना, तो इस तरह के सवाल भी आप करते हैं कि जी, इवन आपकी जो sitting arrangement होती है, उसमें भी हम कहते हैं कि ये बंदा उस बंदे के साथ नहीं बैठ सकता तो इनको तुछासा फास है, तो basically आपको एक argument उपर एक information भी होती है, जिसमें वो बताता है कि ये पांच लोग हैं, ये trip पे जा रहे हैं, इन में से चार ने जाना है, या तीन ने जाना है, लेकिन वो तीन कौन से होंगे, नीचे वो आपको इदर rules बना के देता है, rule number one दे देता है कि जी, जो दो ख बनती नहीं है, rule three दे देती है कि अगर खातून C जाएगी, तो D लाजमी जाएगी, इसी तरह four वो, अब वो आपको rules बता देता है, ये आपके पास rules हैं, जो आपने follow करने हैं, और इनके मताबक आगे चलना है, अब होता, इसके बाद वो questions देता है, और वो कहता है, जी let's suppose एक trip पे ए जा रहा है, या जा रही है, तो बाकी members कौन कौन से होंगे या हो सकते हैं, ये एक general है कि आपको एक statement दियोगी, उसके rules होंगे, और उसके नीचे पांच, चार, तीन questions होंगे, अब हम साथ ही एक question है, available इस वक जो मैं लेकर हम उसको solve भी करेंगे, पहले statement भी question है, अब इस question में पहली उसने statement उपर दे दी, एक लंबी सी, जिसमें information उसने दी है कि मसला है क्या, नीचे उसने आपको rules दे रही हैं, और जब हम next slide देखेंगे तो next slide में, first question, second question और वो third questions आते जाएंगे, लेकिन पहले इसको पढ़ते हैं, और समझने की कोशिश कर रहे है कि वो कह क्या रहा है, अच्छा जी, अच्छा जी, in order to gain full course credit for his tour of a foreign city, जिशान must visit exactly seven famous places of interest, अभी तक काम की बात हमें कोई भी नहीं आई, जिशान की जगा, उमर दराज होता, अकबर होता, कोई फर्क नहीं पढ़ता हमें, हमारा जो, जो concern है, जिदर, जिदर से हमने activate करने, वो शुरू आप होने लगा है, कि वो साथ जगें कोन सी हैं, foreign office, a river, the hill, a library, mosque, club, and a theater, ये साथ जगें हैं जो उसने visit करनी अपने foreign city के trip पे, अब ये हमारे काम की चीज़ आई है, इस से पहले वाली line में कोई मस्टा नहीं, अगली line भी पढ़ लेते हैं, कि कोई भी वो बना ले अपना प्लैन, सब ठीक है, लेकिन उसको ये कुछ conditions फॉलो करनी हैं, ये नहीं कि जिस जगा पर मर्जी पहले चला जाए, एंड पर चला जाए, कुछ चीज़ें हमने लिखके दे दी हैं, उसको जिशान को फॉलो करना लाजमी है, अगें पहले वाला जो sentence है, उसमें फॉर्ट, इस पूरे में हमें सिर्फ जगों के नाम अभी तक, जो हमारे का की चीज़ आई है, वो सिर्फ जगों के नाम है, अब एक चीज़ होती है, बच्पन साब सुनते हैं, कोडिंग आप तोर पे, आप छोटे होते कोड लैंग्विज भी अपनी मिना लेते थे, ठीक, कोडिंग आप बेसिकली क्या है, कि आपने जो ये इतना बड़ा लिखा । ये स॓ाल आपने जिढ़ा ज्यादा पांच मिनिट चार मिनिट के लिए करना है, जहन में रखना है, ये series के पॉइंट औफ व्यू से आपने कोड़ी अपने बेसिकली उन साथ जगों के initials लिक्ने है, अभर, आपने अपनी मर्जी की कोडिंग करनी है, जो आपको रहने दोंगा उसके बाद हिल है रिवर है हिल है और लाइब्रेरी थेटर क्लब और मॉस्क यह हमारे पार साथ जगें हैं जो उसने विजिट करनी है अब में जो इस सारे प्रॉसेस में सबसे इंपोर्टन जगा होती है वह आपके यह रूल्स होते हैं अब आप रूल साथ साथ पढ़ते जाएं जी फॉरन आफिस मस्ट बी वन अफ फर्स्ट थ्री प्लेसिस विजिटेड पॉरन आफिस पहली तीन में होनी चाहिए यानि इसको हम कोड बनाएंगे तो हम लिखेंगे एफ इस इक वर टू अब आप यह भी लिख सकते हैं लेकिन अगर यह लिखेंगे तो हम उसकी स्टेट्मेंटी लिख रहे हैं हमने वसके काम नहीं किया हमने बेसिक्लिए अपनी कोडिंग करने में कोई थोड़ी सी क्रेटीविटी अपने भी इस्तमाल करने की कोशिश करने हैं हम इसे 1-2-3 कर लेंगे हैं अब हमें पता है कि हिल मस्ट बी विजिडिड इमिडिटली बिफॉर दरीवर। हिल को रिवर से फोरण पहले आना चाहिए। अब इसको एक मैं लिखूंगा तो मैं इस तरह साथ जोड़ के लिख दूँगा और मेरे जिंड में है कि ये इस से पहले का है। अगर वो कहता हिल मस्ट बी विजिडिड विजिड बिफॉर दरीवर। इमिडियटली का वर्ड यूज ना करता। तो पिर हिल के बाद एक जगा चोड़के ये लाइन एक लंबी से लगा देते कि इसके बाद याना है जब भी आना है वो एच आर भी हो सकता है वो एच के बा be the first can be neither the first nor the last library ना पहली हो सकती है ना last अब library is not equal to पहली तो one होगी one and seven आप इसको last लिखेंगे तो आपने कोई कमाल नहीं किया कमाल आपने थोड़ा बोता तब किया जब आपने total number आपको पता seven है तो आप इसको seven लिखेंगे अगला कहले जी the mosque must either be the first or the last mosque जो है वो या पहली होगी या आफरी होगी या या आफरी होगी या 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 आपने आखास करना या इखताम आपने उस पे करना और club जो है वो आफरी टीन प्लेसेंगे होना चाहिए club must be one of the last three places visited अब क्लाब इस इकवर टू फाइव सिक्स सेवन वो जो इतनी लंबी सी उसमें दास्तान लिखी हुई है हमने उसे थोड़ा सा डीफ कर दिया है हमें समझ लग रही है कि फॉरन आफिस पहली तीन में होनी चाहिए हिल रिवर के फॉरन पहले आना चाहिए लाइबरेरी पहली साथमी नहीं हो सकती मॉस पहली साथमी होगी कलब पांचवाँ चटा या साथमाँ होगा अब नॉर्मली इस तरह के केसिस में पहला सौाल वही आ जाता है जी इन में से कौन सा अक्सेप्टेबल है और्डर आपको पांच इसने आप्शन दी होगी है विच अफॉल्विंग इस एन असेप्टेबल ओर ठीक है जी ओगे अच्छा अब आपने सबसे पहले पहला रूल उठाना पहला रूल कहा रहा है जी फॉरन आफिस पहली तीन में होना चाहिए और आपने सब पे वो लागू कर देना है अब ए पे लागू करेंगे तो ए में फॉरन आफिस पहले तीन पे है बी में भी पहले तीन पे है सी में भी तीसरे नमबर पे है डी में दूसरे नमबर पे है ए में आपके आउट अफ थ्री चला गया है यानि ए जो है वो आपका नहीं हो सकता acceptable order में हमने हमेशा eliminate करना है जो options आपके पास नजर आ रही है उनसारों को आप बारी बारी try कर ले एक rule ने आपका E जो है वो eliminate करा दिया ठीक है अब दूसरा rule देखते है वो है के hill river से फोरण पहले हो अब A में देखें hill के बाद library आ रहा है तो आपका A भी जो है गलत साबित हो गया B में hill river के बिलकुल साथ है B अभी तक ठीक है C में भी उसके साथ है D आपका इसके वज़ा से उड़ गया क्योंकि D में hill के बाद library आ रहा है इसी तरह ठीक है अब तीसरा आपके पास है आपके library या पहली होनी चाहिए या पहली और आखरी नहीं हो सकती ठीक है library is not equal to अब आपने E और A डी तो देखने ही ना वो तो वैसे ही गलत हो गया C में library पहले नमबर पे आपका C भी गलत हो गया अब टेक्निकली आपका B जो है वो सही है लेकिन B को हम दुबारा देखते हैं पहला rule फॉलो कर रहा है foreign office पहले तीन में हिल और रिवर साथ साथ हैं library आपकी ना पहली है ना आखरी है मौस्क आपकी आखरी है club आखरी तीन में आ रहा है तो ये सकून से आपने चीज़ों का eliminate किया और आपको answer मिल गया अब ये वाली जो rules है आपके ये सब पर लगेंगे जो आगे भी questions आएंगे उन पे भी ये rules लगेंगे तीन चार questions आते है normally और अकसर ये आ जाता है कि जी A B से heavy है C D से heavy है A फलाने से heavy है आपने बताना है कि कौन एक order आपने बना आगे देना कि A B से heavy है C से वो आगे definitely sessions में देखेंगे फिलाल इस question का part 2 देखते हैं अच्छा जी अब वो part 2 में कह रहा है if on his tour जिशान visits the theater, the library and the foreign office one directly after the other in the order given he must visit the river on which number ठीक है अब उसमें कह दिया कि पहले उसमें अब ये ये वाली इसमें भी लगेंगी पहले theater library और foreign office उसमें एक टे विजिट की है one directly after the other तो इसका मतलब ये है कि ये जिस नमबर पे भी होगा उससे अगला नमबर library को होगा उससे अगला नमबर होगा foreign office का अब foreign office का rule है कि ये तीन से बाहर नहीं जा सकता इसका मतलब है maximum ये three ये two और ये one होगा और आगे आपके पास कितनी जगे रह गी है चार आपका foreign office तीन से बाहर नहीं जा सकता था उसमें कहा theater library और foreign office अकठे ही है one after the other है और इसी order में है ठीक है word उसमें use कि in the order given अब इदर यही मसला होता है कि हम अक्सर चुँके अच्छी खासी information आ रही होती है हम कोई नहीं लफस अंदर से miss कर जते है जैसे अगर hill से पहले river से फोरण पहले hill आना है उसे immediately को हम ना interpret करें properly ली तो हम यह वाला भी घलत कर जाते इस पॉइंट पे तो पहला है कि रूल्स आपके बिल्कुल क्लियर होने चाहिए आपके अपने लिए भी क्लियर होने चाहिए आप अगले question कर सकें अब यह clear हो गया कि TLF किस तरह पड़े हुए है इसके बाद वाली चीज़ें हमने देखनी है वो कहता है जी river किस नंबर पर आसकता है पहले तो आप यह देखें मौस्ट पहले और साथ में पर आनी थी तो मौस्ट पहले पर नहीं आई तो साथ में पर आएगी ठीक है उसके बाद आपका क्लब आना है क्लब के पास दो जगें है यह five या six इदर आ सकता है या इदर आ सकता है दो जगों पर आ सकता है अगर इदर आएगा तो hill और river कहा जाएंगे उनका तो गलत हो जाएगा जो उन्होंने हमेशा अकठे रहना था और अकठे भी इस तरह के हिल पहले और river बाद में तो सी हिल और river की वज़ा से पांचवे नमबर पर नहीं आ सकता है तो प्लब चलागे आपका छटे नमबर पर हिल और रिवर पीछे रह गए और वो आर एच नहीं हो सकते हमेशा एच आ होंगे तो आप से उसमें पूछा है कि हिल सुरी river कौन से नमबर पर होगा must be at this place तो option डी आगी आपकी इस position पर होगा अगला जी तीसरा question if जिशान begins his tour है यहां पर him लिखा हुआ है his tour at the hill इतना लिखनेंगे जी पहला ही hill है which of the following could be the fourth place of interest चोथी कौन सी हो सकती है could be और must be में फर्क है must be में वो ही answer आपके पास आ रहा है आपके पास hill पांचवे नमबर सुरी river पांचवे नमबर पी आया था क्योंकि must भी था अब वो could be में दो तीन options हो सकती है लेकिन हमें जो answer दिया होगा वो एक आदा अंदर उनमें से दिया होगा क्योंकि दो देंगे तो वो answer definitely खलत हो जेंगे अब hell पहले नमबर पे आर तो rule क्या कहता है कि हिल के फोरण साथ प्सक्रादा था ने आना चाहिए river ने आना रिवर आपका फोरण नमबर तू पे आ गया ये rule आपका कहता है कि फोरण office आपका पहले तीन में होना चाहिए और नाफिस भी पहले तीन में आगया अब चौती नाँसर ये बताना कि which of the following could be the fourth place fourth club भी नहीं हो सकती मॉस्क भी नहीं हो सकती क्लब और मॉस्क गलत हो गये library और theatre जैना उनका library का सिर्फ एक रूल है कि पहला और सात्वा ना और थेटर का तो कोई रूल ही नहीं है ना तो थेटर तो कहीं पे भी आ सकता है अब यहां पर यह आना चाहिए कलब और यह मॉस्क आपने निकाल दिये पीछे आपके पास थेटर और लाइबरेरी रह गये ठीक है आनसर में आपको थेटर नहीं दिया हुआ क्योंकि कुट भी है तो आंसर एक से ज्यादा हो सकते हैं आंसर उसमें दोनों को दोनों नहीं देगा क्योंकि दोनों देगा तो फिर दो चॉइस तो नहीं सही हो सकती या लाइबरेरी देगा या थेटर देगा इस केस में उसमें लाइबरेरी दी हुए है अगर elimination भी अगर आपने करनी है तो पहली option है foreign office foreign office तीन से बाइर नहीं जा सकता river इदर इसलिए नहीं आ सकता क्योंकि पहले हिल नहीं आना है और उसके बाद river नहीं आना है ठीक है लेकिन river तो शुरू में आ चुका है उसके बाद आपका आगया library हमने कर ली मॉस्क इस नंबर पर आई नहीं सकती है या पहले पर मॉस्क है या आखरी पर मॉस्क है और club आखरी तीन में रहना है club भी चौते नंबर पर नहीं आ सकता है या अगर आप eliminate भी करें तो आप उस तरीके से आ जाएंगे अगर आप solve out करें तो फिर भी आप सकून से आ जाएंगे next question है जी कि इफ जिशान is to visit the club sixth छटे नंबर पर club उसमें विजिट किया छटे पर club हो गया साथ में और ये पांच्वा नंबर है इस side पर एक दो तीन चार नंबर हो रहा है अच्छा इफ जिशान is to visit the club sixth he could visit the hill in any of the following positions on his tour again his except पांच्वे नंबर पर सॉरी विजिट जो है हिल जो है वो विजिट कर सकता है वो किसी भी नंबर पर except अब आपने ये बताना है कि हिल किस नंबर पर हो ही नहीं सकता अब आप except तक नहीं पढ़ेंगे तो लगेगा कि हिल किस नंबर पर करना चाहिए तो वो आपको पहली भी सही लग जाएगी दूसरी भी सही लग जाएगी question वो ये पूछ रहा है कि किस नंबर पर हिल हो ही नहीं सकता तो आपने फटाफट हिल का रूल देखते है कि हिल का रूल होता है कि यहार रिवर के साथ रहना है इसमें इसका मतलब है अगर हिल को यहां पर रखेंगे तो रिवर तो नहीं आ सकता कहीं पर भी लेकिन seven option में है यहीं नहीं अगर आप हिल को इधर रखते हैं फिर भी मसला है क्योंकि फोरण बाद रिवर ने आना था अब चूंके आपने हिल को इधर भी नहीं रख सकते इधर भी नहीं रख सकते तो बाकी किसी भी पॉइंट पर रख लेंगे आप उसने हमसे सुवाल सिर्फ यह पूछा कहां पे नहीं रख सकते सेवन्थ या फिफ्ट में से नहीं आसकता और फिफ्ट पे इसलिए अब options आप देखेंगे आपको seven नहीं नज़र आया ज़र आपने साथ मधीद सौल्व कर लिया तेक्निकली ही लीदर भी नहीं आसकता और आ क्यों नहीं सकता क्योंकि उसमें rays ने लाजमी आना होता और नहीं है पांचवां कोस्टिन आखरी यह उसके बाद करते हैं अच्छा जी पांचवां क्वेस्टिन वो कह रहा जी जिशान विजिट्स यह सारा डिलीट आपने नहीं करना कभी भी क्योंकि आपका में जो है यही मुद्धा है और अगर मैं डिलीट करने भी लोग है तो मुझे रोक देना आपने होता ही है कि जिशान विजिट्स एक्टली वन प्लेस ऑइंटरस्ट बिट्वीन इस विजिट तो दी फॉरन ओफिस एंड अड़ क्लब फॉरन ओफिस और क्लब के दरमयान एक जगा उसने फिरी है ताट प्लेस मस्ट बी आइदर डिस और दाट ठीक है या यह होगी या वो होगी आपने यह डून ना अब में चीज़ यह है कि फॉरन ओफिस और क्लब के दरमयान अगर एक जगा इनकी हमें पॉजिशन नहीं उसने बताई कि यह पहला है या साथवा है या च्छटा है या पांच चोता है पहले तीन हो सकते थे और यह आखरी तीन हो सकता था तो आपके दरमया तो टेक्निकली यह तीसरे पर और यह पांच में पर इवन यह ना आपको घ्रेलू मामलाद में कोई इस तरह का क्वेस्टन आ जाता प्रॉब्लम आ जाती आपने सॉल्व कर लेनी थी आपको पता लग जाना थी जिए और आखरी तेन्चे रखना है यह पंजवे तो अगे नहीं जा सकता इनुं पहले तेन्चे रखना थे तेन तो अगे नह के आसकता तो आपको ड़के पता लग जाना था यह तीसरे पे है यह 5 पे है कोई शला नहीं होना था लेकिन चूंकि आप उसके लिए अंग्रेजी पर नहीं पढ़ रही है उसमें हमें दोड़ा सा आगे पीछे हो सकता हर बचा शानी हो सकता से काफी लोगों को शू होता है especially एक nervous आपका break down तो नहीं लेकिन एक nervous फेड ब्रेन फेड जिसे आप कहते हैं वो दरूर होता है अब पहला रूल आप इदर से स्कून से निकाल लें कि हिल और रिवर ने तो आना ही कठा है इसका मतलब है हिल और रिवर इदर नहीं आ सकते अगर यह हमें ना भी पता होता कि यह तीसरा और पांच्वे है ना भी पता होता इतना तो हमें पता है कि यह पहला और सातवा नहीं है क्योंकि इसके बाद भी एक चीज आ रही है और पहले भी एक चीज आ रही है तो पहला और सातवा नहीं है आपका ना इदर हिल आ सकता है ना रिवर आ सकता है ये दोनों नहीं आ सकते हैं कितनी चॉइसिस चलेगी हैं आपकी रिवर वली बी चलेगी जिसमें B में भी रिवर आ रहा है वो भी चलेगी C में हिल आ रहा है वो भी चलेगी question वो यही कह रहा है ना कि कौन सी place होनी चाहिए वो तो hill भी नहीं हो सकता, river भी नहीं हो सकता तो 3 choices तो आपकी खतम होगी है और समझेंगे यह आपका आखरी 30 second चाल रहे थे जब आपने स्वाल देखा है तो आपने तुका ही लगाना था तो आपने कमस कम थोड़ा सा calculated तुका लगाया पांच में से आप जब तुका लगाते तो आपका ठीक होने के chances होने थे 20% और अगर आप 2 में से तुका लगाएंगे तो चाहां सा आपके ठीक होने के 50% है तो probability increase की आपने तो कभी लगाना तो कहते हैं थोड़ी सी अकल समझ से लगाना आपने तो तीन आप्शन्स हमने डिलीट कर दे लेकिन चूंके हमारे पास टाइम है तुम आखरी दो आप्शन्स को देखेंगे library और दो मॉस्क मॉस्क या पहले या आफिर पर आनी थी इसलिए option D भी चलेगी पीछे एक ही option रहेगी E वो आपका जवाब है आपने eliminate कर दिया सबको question 5 repeat कर दें जी ठीक हो गया question 5 repeat कर दें सुलिमान question 4 आप बाद मेरे से पूछ देना question 5 मैं repeat कर रहा हूँ और time कम है तो आगे भी चलना मेरे से आप बाद में पूछ देना को इशू नहीं है वापिस question 5 मैं एक सेकिंड के लिए कर देता हूँ अच्छा जी ये demo luxury चल रहा है question 5 में वो ये कह रहा है कि जिशान एक place of interest विजिट करता है between foreign office and club तो foreign officer club में अगर एक place वो visit करता है तो वो कौन सी place must be either this or that तो वो हम चेक करते हैं जी अगर वो center वाली क्वी place है तो इसका मतलब है वो ना पहली है ना सात्वी है और ना ही वो hill और रिवर हो सकते हैं क्योंकि hill और रिवर ने हमेशा कठे आना है तो आप ये दो चीज़ें जेन में रखें तो आपका पहली तीन options तो hill और रिवर की वज़ा से डिलीट हो जती है चोथी option आपकी mosque की वज़ा से डिलीट हो जती है क्योंकि mosque ने या पहले पे आना था या आखरी पे आना था तो option आपकी सिर्फ एक ही बच्चती है वो है library या theater main आफ होई अगें foreign office और club के दरम्यान सिर्फ एक जगा है तो इसका मतलब है ये जो center जगा है ये ना पहली है ना आपरी है अच्छ जी next अप थोड़ा तो math को देख लेते हैं कि math के बारे में क्या होगा math क्या क्या हम पढ़ेंगे और किस तरीके से पढ़ेंगे सबसे ज्यादा important जो आहम तोर पे math जब भी जेन में आता है तो हमारे जेन में आती है बात percentage की अब percentage है क्या basically per cent है यानि के fee, sad जिसे हम उर्दूम है fee, sad कहते हैं so का कितनुआ हिस्सा है आई है, आपने ये बताना होता है कि सो में से अगर आप देखेंगे तो कितनुआ हिस्सा होगा अगर कोई term होती जी 27,35,400 रुपया जी उस में से 13,000 मेरा हिस्सा बन रहा हुता तो ये आपको exact पता नहीं चाल रहा है यार ये कितने को दूसरे का कितना हिस्सा है, मेरा कितना हिस्सा है अगर 100 के हिसाब से देखें तो percent का basic जो मकसद था कि आपको एक figure नजर आजए कि 27,000 में से 13,000 जो है, 13,000 जो है 27,000 में से, वो कोई 50 के करीब करीब बन रहा है, कोई 47, 48 बन रहा है आपने जब compare करना किसी और चीज़ के साथ के करोड में से मुझे मिल रहा है, जी, 40 लाग तो ये 40 लाग उस 13 लाग से टेकनिकली छोटा हिस्सा है, क्योंकि ये 40% है और वो 48% था, तो basically दो चीज़ों को compare करने के लिए भी इस्तमाल हो जाती है और आपको exact idea होता है कि यार, दूसरे के पास कितना को percentage जा रही है, कितना हिस्सा जा रहा है या बच्चे पास हुए हैं, तो कितने हुए हैं, और fail हुए हैं, तो कितने हुए हैं हर तरह की equations आती हैं, और सबसे ज़्यादा या असानी के लिए हम इसको 30100 कर लेते हैं, इजी रहेगा, अब 30100 है, अब यह सिंपल सा concept है, कि जब भी आपका एक नंबर होगा, वो टोटल नंबर होगा, यानि वो परसेंट में होगा, तो वो उसकी टोटल वैल्यू हंडर्ड परसेंट होगी, यह छोटी सी चीज़ है, यह एक दफ़ा आप समझ लें, नॉर्मली आपका जो क्वेस्टन है, फीसद वाले जो परसेंटेज वाले हैं, वो आप एक दो नजरों में ही सॉल्व कर लेंगे, मैथिमेटिकली सॉल्व करना डेफिनिटली वो आपको लिखना पड़ेगा, लेकिन आपको आंसर पता चल क्या होना चाहिए, अब फर्स करें इसी का वो मुझे कहता कि जी, पॉइंट जीरो जीरो टू परसेंट निकालो, अब देखने में ये मुश्किल लग रहा होगा काफी के पॉइंट जीरो जीरो टू निकालना है, आपने, आप कुछ भी ना निकालें आप इसका, टैन परस casino, ड्रॉब कर देंगे, आजेगा 3010, वन परसेंट इसका 31, एक ओर जीरो ड्रॉब होगया, उसके बाद पॉइंट वन परसेंट इसका, एक ओर जीरो ड्रॉब होगया, अब डॉट इधर लगा हुआ था, ये डॉट आ गया इस पॉइंट पे, 3.1 हो गया, एक और जीरो ड्रॉप करते हैं तो जीरो पॉइंट जीरो वन हो गया इस साइट पर पॉइंट और इस साइट पर आ गया तो इधर आ गया पॉइंट थ्री वन हमें रिक्वाइड है डॉबल जीरो जी यहां पे तो एक और जीरो ड्रॉप कर दे तो ये बन गया 0.031 अब हमने निकालना असल में 0.002 है 0.001 आ चुका है हमारे पास तो इसको अगर 2 से मल्टिप्लाई करते है तो ये बन ज़ता है 0.002% और इसको डबल करना तो मेरा जाती ख्याल है कि सबसे हो जाएगा तो 31 का 0.002% जो है वो 0.062 है ठीक है अब इसको अगर वो 3% पूछ रहा था तो आप 3 से मल्टिप्लाई कर देते हैं और ये 93 आ जाता 93 आ जाता सवाल समझने के लिए जरूरी चीज़ परसंटेज को समझने के लिए जरूरी है कि एक भी रो ड्रॉप करते जाएंगे आपके पास सकून से चीज़ें आती जाएंगे देखें जी कैल्कुलेटरि अलोव हो भी ना तो जाती तोर पे मैं आपको ये ही सिखाऊंगा कि मेंटल मैच अपना स्ट्रॉंग करें और मेंटल मैच जितना स्ट्रॉंग होगा उतनी आपको कॉन्फिडेंस आएगा और जितना आपका कॉन्फिडेंस आएगा उतने आपके स्वार ठीक होंगे मुख्लिफ जो एक्जाम्स होते हैं उनकी मुख्लिफ रिक्वार्मेंट्स होती हैं वो लोग करते हैं नहीं करते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं लेकिन जरूरत बिल्कुल नहीं है अगर आपको 32 को 4 से मर्टिपलाइ करने के लिए भी कल्कुलेटर चाहिए तो पिर एड करें लेगी ना अगर आपको 33 को भी 4 से मर्टिपलाइ करना या 5 से मर्टिपलाइ करना और आप सोचते हैं कि हैर कल्कुलेटर जब तक नहीं होगा तब तक नहीं होगा यह स्वाल तो फिर मुश्किल काम है यह सारा मेंटल मैथ और मेंटल मैथ बहुत मज़े की चीज़ है उसकी एक चोटी सी मिसाल दे देता हूं अगर आपने एक सुटाइस को मिल्टिब्ले करना लेट सुपोज 11 से तो आप वन और थ्री लिखते हैं बाहर वाले बाहर लिखते हैं दोनों वन प्लस टू होता है थ्री फिरम्यान में लिख दें टू प्लस फ्री होता है तो यह आफ आपने एक सो टैस के साथ या किसी भी नंबर के साथ पर अधर टाइम बिंग एक सो टैस दे रहा हो दा कि कोई केरी ना है और आप ज्यादा करना है तो आपने पहला डीजिट और आखरी डीजिट पहले और आखर में लिख देने हैं वान और टू को एड कर लेना उसके है तू और थ्री को एड़ करना है फाइव आता है वह उसके बाद लिखते हैं यह आपका आंसर आ गया है छोटी मिसाल है वह बारा को ग्यारा से मुल्टिप्लेई करते हैं तो आंसर 132 आता है वह 132 कैसे आता है वान और टू आप लिख देते हैं साइडों पर वन प्लस टू थ्री होता है ठीक है अब इसमें नेक्स्ट वोगा वन फॉर्टी थ्री यानि अगर आप बारा को तेरा को ग्यारा से मुल्टिप्लेई करते हैं तो वन और थ्री साइड़ है वान और थ्री कितने होते हैं और तो यह एड़ उन होता जाता है इसको किसी भी नंबर से करने आ यही अगर अगर पेपर में आपको करना पड़ जेवान यह रूल एलवन के लिए यह रूल एक लीए यह रूल दुबारा क्लियर करते हैं यह रूल सब गापना अठ यह लूचे है है जरूरत जब five zero seven multiple eleven हो गया तो बैसिकली टैन से मृटिप्लाइ करना सब को पता है जीरो लगा देने हैं 11 भी असान है नाइन भी असान है काफी ज्यादा जो है वो आपको रूस मिल जाते हैं रूस आपको रस्ते में जहां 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 पढ़ेगी पढ़ाते जाएंगे तो पॉइंट है इसके आ पास जाके आपने दुबारा रवीयन करनी करनी है उसका एक अफ़ता दास्तिन लगाने है मैत आपको या जनल अबिलिटी आप पंद्रह वीस मिनिट आदा गंटा गंटा लगा लें आपका दुबारा से वैसी बन जता है तो बेसिक है कि एक दफ़ा आप तमीज से अच्छ इतना पढ़ना पड़ता तो में जो और सेकिन्ड इसकी जो अच्छी बात है कि अगर आपको आता है तो ये पूरे नमबर है एवन अगर आप CSS की बात करें तो कोई सबजिक्ट आपको इस तरह पूरे नमबर नहीं देगा इसके अगर आप जभाब सही प्रॉसस सही कर रह है आच्छा नेक्स्ट है जी अब मैथ कोई क्वेस्टन देख लेते हैं बैसिकली मैथ का इसी तरह कि अगर आपका परस करें जी टोटल नमबर एक दोर में मैट्रिक के एट फिफटी हुआ अब एक बच्चे ने ले लिया कोई कहले चॉण सट फिसित नमबर लेट स्पोल जो इसके शिक्स्टी फॉर परसेंट आए अब स्कून से एट फिफ्टी इस इक्वल टू हंड़र्ड परसेंट हमेशा होल जो है आपका वो हंड़र्ड परसेंट है एस आ होल जब बात करेंगे तो वो पूरी एक अकाई है और फिसद में वो पूरी एक सो है इसका टैन परसेंट आगया पचासी और इसका वन परसेंट आगया एट पॉइंट फाइव यह उस सुर्टेहाल में है जब हमें सवाल जल्दी भी करने है और हमने एमसी क्यूज कर सब्सक्राइब निए जब हम से सवाल करेंगे तो प्र हम सिक्स्टी फॉर परसेंट ओफ एट फिक्टी निकालेंगे इसमें हम तेली दिखा रहें अपनी अब हमने जाना इसका मतलब है अगर इसको सिक्स से मुटिप्लाइब तो यह सिक्स्ती बन जबागा था इजी है तो 85 को हम कर देंगे 6 से मृटिप्लाइब ठीक है यह 30 प्लस 4 85 10 हो गया पांच को अगर 6 से करते हैं तो 30 आता है पहले आप 80 को 6 से कर ले 400 सी आगया और 5 को 6 से किया 30 आगया पांच सो 10 आपके आगये 60 परसंट जो है वो इक्वल टू है पांच सो दस पीछे आपने कितना और उपर जाना है 4 परसंट 1 परसंट साड़े 8 है 2 परसंट कितना हो गया 17 और 4 परसंट 34 510 में 534 34 आड़ करें तो 544 आगये नॉर्मली देखेंगे तो हमें नहीं समय लगे कि यह आप यह वो प्रॉसेस है जो माइंड में आप जब चार-पांच अफ़ा कर लेंगे तो यह इस तरह लिख के नहीं होगा यह आटोमेटली होता जाएगा अगर आपने अभी 70 परसंट निकालना हो तो आपको पता है टे यह थोड़ी बहुती टिक्नीक्स हैं जो आपको सवाल देखती साथ-साथ सॉल्व होती जाती है इस्पेशली यह यूज होती है जब आप जी आरी जैसे पेपर भी देखते हैं या फिर जो पेपर जिनमें आपने टाइम सेव करना है नहीं आपके पास 20 सवाल है और 20 मिनट में आपने करने हैं तो आप नहीं लिखने शुरू हो जाएंगे कि 64% आप पूरी स्टेटमेंट्स नहीं लिख रहे होंगे आप माइंड में उसको क्विक्ली सॉल्व आउट करते जाएंगे अब एक क्वेस्टिन देख लेते हैं जो कि हमें इधर दिया हुआ है अच्छे अभी क्वेस्टिन कहरा जी अब बैट्समेंट स्कॉर्ड 110 रंस विच इंक्लूडिट टू बॉंडरिस और सिक्सिक्स वर्ट परसंटेज ऑफ यह परसंट ऑफ इस टोटल स्कॉर्ड डिद ही में बाइनिंग बिट्विक्ट्स अब पहला काम वहीं करना है कि हमने तसली से स्वाल को समझ लेना और उसके बाद आगे चलना है बाबराजम मैं बैट्समेंट उसने 110 स्कॉर बना दी ठीक है 110 में उसने 2 चौके लगाए हैं और 6 चौके लगाए हैं दो चौके कितने होगे 8 और 6 चौके आपके 36 तो 44 स्कॉर उसने किया है च्छके चौकों की मत से सवाल वो ये कर रहा है कि उसने टोटल स्कोर का रनिंग बीट्विन दो विकिट्स कितना किया कि भाग के कितने रन उसने लिया है जो तालिस अगर उसने चोके छकों से किया तो एक सदस में से आप माइनस कर देंगे तो पीछे जो बच जाएगा वो 66 बच जाएगा वो यह यह आगिए हमारे पास सक्कोर कि यह 66 स्कोर उसने भाग के किया है टोटल मेंसे टोटल आपका 110 से अब जब हम सॉल्भ करेंगे तो दो तरीके हैं या तो हम यह 66 निकाल लेते और फिर 110 का कर देख लेते या फिर 44 की परसंटेज निकाल लेते वो जी जो भी परसंटेज जा जाती ही उसको 100 मेंसे माइनस कर लेते हैं दोनों तरीके सही हैं दोनों अपनी जो कर पे बहुत अच्छे तरीके हैं अब एक तरीका इसका जो अगर हम अपना वो जो एक चार्ट बनाने वाला तरीका था उससे करें तो बहुत असान उससे क्या एक जी 110 है यह आपका 100% है तो आपका 10% कितना हुआ ग्यारा एक जिरो उदर से ड्रॉप गिया एक जिरो उदर से किया 66 तक आपने जाना है 11 को किस से मल्टिप्लाइ करें तो 66 आता है छे से करें जी तो अगर इस साइड को 6 से किया तो साइड को भी 6 से कर देंगे तो 60% जो है वो 66 है यह तो एक तरीका है जब आपने सॉल्व ऐसे करना लेकिन अब हम समझ रहे हैं कि हम पेपर में बैटे हुए है और हमें प्रोपरली सॉल्व करना पड़ गया तो उसके लिए जितनी भी परसंटेज के स्वाल है एक एक्वेशन याद रख रहे हर परसंटेज के स्वाल पे यही लगेगी ए परसंट आफ बी इस इक्वल टू सी इतने फीसद आफ टोटल इतना बनता है ठीक है यह आपकी औरिजिनल अमाउंट है इस केस में औरिजिनल आपकी 110 स्कॉर है जिसमें से 66 स्कॉर उसने किया है बाइर रनिंग बिट्विन दो विकेट्स यह भी हो सकता है कि यह औरिजिनल प्राइस हो किस स्वाल में कि एक शेयर जड़ी सी हो 140 की थी उसमें से 20 परसंट डिसकाउंट दिया तो नई प्राइस यह निकल दिया है 80 परसंट करके उसे करेंगे यह 20 परसंट दिया तो वो डिसकाउंट कितना बन रहा है 140 का जब 20 परसंट आप करेंगे वैसे आप करें तो थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आप 10 परसंट वावे फार्मॉले से करने तो आपको पता लगजेगा 14 जमा 14 अठाइस होता ठीक है तो बेसिक यह एक एक एक्वेशन है जो हर परसंटेज के क्वेस्टन में ऐस इट इस जूज़ होगी आपने टाइयुन करना है मतलब कोई काम आपने भी करना है सिर्फ एक्वेशन ही लगानी है आपने ताइयुन करना है कि परसंटेज आपको बता लगगा कि यह परसंटेज है इसका तो मसला नहीं आपकी टोटल अमॉंट है C आपका result है जो उसके बाद निकल रहा है अब इस case में हमने percentage निकाल ली है किसी case में आपकी वो original amount नहीं देगा किएगा जिस 60% उसने score किया जो कि 66 बनता है total score बताएं किसी point पे वो आपको ये नहीं बताएगा तो A, B, C में से एक चीज़ उड़ा देगा दो चीज़ें देगा आपने उसके थ्रू निकालना है equation ठीक होगी जी A percent of B is equal to C equation repeat कर दे ये आपकी percentage है ये as it is आएगा हर जगा पे ये equation यूज़ होगी इसमें से दो values दी होगी एक value उड़ी होगी B आपकी original amount है अगर वो कहता है 140 रपए की ये घड़ी थी और इस पे 20% discount दे रिया तो बताएं discount कितना है तो आपने 20% of original amount which is 140 is equal to C निकालना है solve कर लेंगे C निकलाएगा या वो ये कहा देता जी 28 रपए discount हुआ discount 20% था तो original amount बताएं तो आप करेंगे 20% of original amount is equal to 28 उसके बाद आप जब solve करेंगे वो 140 निकलाएगी या वो तीसरा काम ये कर सकता है कह सकता है कि original price 140 थी उस पे 20 28 रपए का discount दिया गया तो बताएं कितने फीसल discount दिया गया तो आप स्कून से इसी equation में ये चीज़े पुट करके A को A रहने देंगे और solve out कर लेंगे तो आपकी percentage आ जाएगी for the time being हमारे पास question था कि ये एक batsman है और हमने वो batsman सोचा कि वो बाबराजम है और उसने 110 score किया जिसमें से दो चोके और छे चचके थे which sums up to 44 और बाकी score उसने running between विकेट किया तो चुटालीस score उसने चोके चकों से किया चैसे स्कोर उसने running between दो विकेट किया तो हमने बताना है कि 66 is what percentage of 110 ठीक है a percent of total total is 110 is equal to जो result आया आपका result आ गया 66 अब a percent का मतलब होता है per cent off का मतलब होता है multiply 110 is equal to 66 अब ये a को इदर रहने देना है 100 उदर चला जाएगा ये आपका बन जाएगा 6600 divided by 110 ये 110 नीचे आ गया ये 100 उपर चला गया जब इसे आप solve करेंगे तो ये आजएगा 60 00 से कट किया और 11 6 जा 60 percent अब मज़े की बात इसमें चोटी सी ये है के चोटी सी बात ये है कि आप अगर choices देखेंगे आपको इतना पता है एक side पे चुताली लिखिया एक side पे 66 लिखिया 44-66 से बढ़ा है इसका मतलब है ये 50 percent से तो ज्यादा है ना क्योंकि 110 का half 50 percent is always half ये तो सारों की पता 110 का half जो है वो 55 होता है जो चीज 55 से उपर होगी इस सवाल के मताबिक 55 से उपर जितनी भी होती जाएगी वो 50 percent से उपर होती जाएगी आप ये सवाल अगर पेपर में आए तो आपको solve नहीं करना चाहिए क्योंकि इसकी choices ये उसने ऐसी दी है कि तीन choices बनी नहीं सकती आपकी बनती ही साथ है नन अफ दी हो तो तब आपने solve करनी है उसका साथ भी नहो तो normally आपने choices पहली गोव में देखने नहीं है अगर आपके पास 5 मिनट रहे गे हैं और 10 सवाल करने हैं आप exact answer लगा लेंगे तो main बात है कि आपने सिर्फ और सिर्फ question देख के जुड़ नहीं जाना उसके शुरू नहीं हो जाना करने बहुत से cases में हम उसे छोटे तरीकों से भी कर सकते हैं और सिर्फ answers देख के भी कर सकते हैं और इस case में हम इसे solve यूँ करेंगे अगला देखें जी meanwhile आप question देखें और मैं ठीक है जी question देखें और इसको अपने तोर पे घर बैठे वाले घर solve करने की कोशिश करें meanwhile हम solve करते हैं age question आ रहे हैं जी आई डेमो की class में सारे स्वाल तो नहीं करा आप आँगा लेकिन age का जरूर मैंने रखा हुआ है अच्छा जी a fruit seller had some apples कुछ apples थे यह fruit seller जो है अब वो जो भी है कोई मसला नहीं है ना ही है relevant है he sells forty percent apples and still has four twenty apples उसने 40 percent apples बेच दी हैं तो उसके पास leftover जो है हैं वो four twenty है इनिशली उसके पास एक नंबर था वो कोई भी हो सकता है इन में से और अब उसने 40 percent बेच लिए हैं पीछे उसके पास अभी भी चार सो बीस apples बचे हुए हैं अब मसला यह है कि उसने यह नहीं बताया कि कितने उसने बेच लिए हैं बेच लिए बता देता तो सकून से हम उसको forty percent के साथ equate करते हैं कि 40 percent भी बेचने वाले हैं और वो नंबर भी बेचने वाला होता लेकिन इस केस में उसने हमें एक नंबर बेचने वाला दिया और एक नंबर जो बचा हुआ है वो दिया अब 40 percent एपल जब बेचे हैं तो common sense कहती है कि अगर 40% उसमें बेच ली हैं तो उसके पास पीछे 60% बच गए हैं और 60% जो बचे हैं वो आपके 420 हैं तो अब इधर तक अगर आप पहुंच गए हैं और सुआल को आपने समझ लिया तो पीछे आपने सिर्फ लगानी है है वोई equation अच्छे वो equation सिंपल सी है एपरसेंट ऑफ बी इस इकवर टू सी अब यह 60% उसने दिया हुए मैंने था एक चीज़ वो छुपा लेगा दो चीज़ें दे देगा इस तफ़ा दो चीज़ें उसने दी हैं और परसंटेज टोटल अमाउंट या औरिजनल अमाउंट उसने नहीं दी तो एपरसेंट आपका सिक्स्टी परसेंट है आफ एक्स या भी जो भी रखें आप इस सून से इसको सॉल्व कर लें लिए को इदर ही रहने दें सिक्स्टी मृटिप्लाइब वान अवर हंडड़ या सिक्स्टी ओवर हंड़िड कहलें इसको आप दूसरी तरफ ले जाएं आप सॉल्व करें यह हो गया 42000 और इसके नीचे आगया सिक्स्टी जिरो जिरो से कट ग आगे आपका अपना गाम है में आपने इस इक्वेशन तक पहुंचना है और समझना है कि इदर किसको रखना है इस केस में सिंपल सी बात थी के 40% बेचे थे तो चारसो बीस रहे थे इसका मतलब है साट परसेंट जो हैं वो चारसो बीस के बराबर है बाकी आपका सॉल्व नहीं भी लिखा तो कोई मसला नहीं है लिखने की जड़ोती नहीं है नेक्स जी क्विक्ली मूव ऑन करते हैं एज वाले सॉल पर जो हमें कहा गया था एक आदा इसमें से यह आखरी एक कर लेते हैं इसकी स्क्रीन शॉट किसी ने लेनी है इन दो सॉलों की तो वो अपने तोर पर करके सेंड कर सकता है और इदर भी दे दी जाएगी इस सॉल को भी रखने अपने बास और अब नेक्स्ट यह क्वेस्टन कर लेते हैं अब यह क्वेस्टन कहरा जी इन एलेक्शन बेवीन टू कैंडिटेट्स वन गाट 45% अफ टोटल वैलिड वोट्स यह नहीं कहा उसने उसने 45% अफ दी वैलिड वोट्स कहा है तो यह वोट बहुत ज्यादा से और उसमें से 20% अफ दिव वोट्स पर इन्वेलिड तो यह कोई 20% का जो एरिया यह इन्वैलिड हो गया तो पीछे यह वाला एरिया वैलिड वोट्स है तो यह है तो पीछे यह टेक्निकली एटी रह गया अब इस 85 फेसे दुस्टन लिया अब वोगरा इस टोटल नंब of valid votes that the other candidate got was. अब यहाँ पे च्छोटी सी फिर वही बात है कि आपने statement बड़े गोर से पढ़नी है और इसमें statement की दो चीजें हैं. एक statement है valid और invalid votes वाली. आपने valid को लएदा रखना है, invalid को लएदा रखना है, total votes को लएदा से समझेना है. दूसरा end पे देखें, the number of valid votes the other candidate got. वो आपके 45% वाले का नहीं पूछ रहा. वो दूसरे बंदे का पूछ रहा है कि दूसरे को कितने मिलें. तो दूसरे को मिले तो 55% of the valid votes. और वो simple सी बात है कि 55% of the valid votes कैसे मिलें? क्योंकि 45% एक ले गया है. और शुरू में लिखा हुआ है कि election दो candidates की दिरमियान ही था. तो 55% इसके आगए. अब मजीद आगे चाहते हैं. टॉटल वोट्स इसको भी डिलीट कर दें. यह समझेने के लिए था. टॉटल वोट्स आपके हैं, जी. टॉटल है सेविन्टी फाइव हंड्रेड. टॉटी फाइव, टॉटी परसेंट उसमें से इन्वैलिड है. तो वैलिड कितने रहेंगे? एटी. या टॉटी पहले निकाल के उसको माइनस कर लेंगे. दोनों सूरतों में कोई मस्टला नहीं है. टॉटी परसेंट उसमेंटी फाइव हंड्रेड निकालने हैं आपने. इस इक्वल टू वाट. तो यह एए परसेंट आफ टोटल इस इक्वल टू यूर रिजल्ट वाला फार्मूला एज इट इस लग गया. तो टूटी अवर हंड्रेड मल्टिप्लाइबेस सेमेंटी फाइव हंड्रेड इस इक्वल टू यूर रिजल्ट जो कि यहां पे इन्वैलिड वोट्स हैं. ठीक है? अब यह जब सॉल्ट वोट्ट करेंगे तो यह आपका जीरो जीरो से कट गया, यह वाला जीरो की जीरो से कट गया, तो टू इन्टू पंद्रा सो, पंद्रा सो वोट्ट इन्वैलिड हैं, अगर पंद्रा सो इन्वैलिड हैं, पच्छतर सो में से, अगर यह आज का अलेक् दूसरा इससा जो इंपोर्टन्ट है कि एक को मिले हैं 45 फीसद इसमें से और दूसरे को फिर मिले 55 फीसद हम से उसने 55 फीसद वाला पूछा है हम नॉर्मली शायद हम 45 फीसद ही निकालेंगे पहले है तो वह हम निकालेंगे 45 परसेंट ऑफ टोटल अब यह टोटल आपका यह टोटल वैलिड वोट्स टोटल बी में जो हमने रखना है वह निकलाया थी ठीक है अब 45 परसेंट जब निकालेंगे 45 ऑवर हंडर्ड साउजन्ड इस इक्वल टो सी दो जीरो दो जीरो से कटके और यह 24 और 2700 2700 आपका फरस्ट कैंडिडेट के वोट अब नॉर्मली अगर हम यह सॉल्व करेंगे और आप्शन में भी देख लेंगे कि पहला आप्शन 2700 लिखा हुआ है कम 2700 लगा देंगे सारा सवाल करके गल पढ़ लेना है वो पूछ रहा है कि दूसरे कैंडिडेट के कितने हैं दूसरे कैंडिडेट के 6000 में से माइनस कर देंगे 2700 तो 3300 आजाएगा या 5555 परसंट डिरेक्टली निकाल लेंगे तो उस केस में भी आजाएगा अब एच वला जो है वो करेंगे अच्छ जी बशिर भई ये एक दफा भी कहा दें तो मैं जैसी देखूंगा रिपीट कर दूँगा और अच्छ जी रिपीट कर दोते हैं रिकमेंड मैं नईम और वसीम साब कोई भुक नहीं करूंगा और भुक की बज़ए आप अपने गिर्दोनवा देखने तो सारी चीज़े मुझूद है और हो जाएगा साल्व उट आज़ आज तक इसको इंप्लिमेंट करने की कोशिश करनी है आज बाकी चीज़ें सारी य है भी किसी ने तो एज का दो क्वेस्टिन कर लेते हैं दो ही है इस वक्त लेकिन ज्यादा भी करने हो तो भी हो जाएंगे और एंड पे कोई वर्क टाइम वाला भी एक पड़ा होगा है वो भी कर लेते हैं अच्छा जी अच्छा जो क्वेस्टिन ना इससे रिलेटिड आपके एक्वेस्टिन से रिलेटिड वो एंड पे कर ली जएगा ये वाला क्वेस्टिन सॉल्व करते हैं इस सम आफ एज़ीज अफ फाइव चिल्डन बॉन आट इंटर्वल ऑफ त्री येर्स इस 50 येर्स पांच बच्च उनकी 50 साल बन रही है सम सम आप सबको पता है कि एड करने से जो रिजल्ट आएगा वो सम कहलाता है तो आपने बताना है वाट इस दी एज अफ ती जिंगस चाइल्ड तो सबसे पहले आप सपोज ऐसे केसिज में आप करेंगी लेट इज ऑफ ती जिंगस चाइल्ड बी एक वहला पुरा जुमला आपने लिख लिया यंगस चाइल्ड एज ऑफ यंगस चाइल्ड ठीक है जी वो आपने एक्स सपोज कर ली इसका मतलब है जो बाकी बच्चे हैं वो एक्स प्लस थ्री होगा उससे जो तीन साल बढ़ा होगा जो उससे तीन साल बढ़ा होगा वो एक् के इक्स प्लस थोइलव बोगा एक्स अगर आपका और festa कर लेते denominator लाट विधनेत नू साल का तो अगला जो है बारा का का नो जमा तीन बारा उससे एगला पंदरा का नो जमा सच्छे पंदरा पिर इठारा काऊ नो जमालो इठारा फिर 18 के बाद 20 होगा तो 9 जमा 12 एकिस तो जो भी x की value निकलेगी उसके मताबिक यह सारे 3 3 3 3 add होते जाएंगे अब उसने हमें कहा some of their ages some of their ages is equal to 50 some क्या है जी इन सब का वो है x plus x plus 3 एक बच्चा आगया x plus 6 दूसरा तीसरा आगया पहला दूसरा तीसरा चोथा आगया x plus 9 पांचवां आगया x plus 12 यह आपके पूरे बच्चे होगे 50 इनकी sum निकल रहा है अप एड़ान कर दे 1 2 3 4 5 5 x हैं आपके पास जमा तीन जम अच्छे 9 9 जमा 9 18 और 12 तीस तो आपका आगया जनाब यह 30 उदर जाके माइनस हो गया 20 रहा गया 5 x अगर 20 है तो x is equal to 5 उदर जाके डिवाइड हो जाएगा और 4 आजाएगा आपका सबसे छोटा बच्चा अब इसको अगर आपने क्रॉस चेक करना है वेरिफाय करना है तो सबसे छोटा बच्चा अगर 4 है तो उससे उपर 10 7 10 13 16 अब इसको आप एड़ कर दें 4 और 16 बीस होता है 7 और 13 भी 20 होता है 20 20 40 और दिम्यान में 10 पचास आपका आजाता है रेशियो प्रोपोशन के इस लेक्चर में नहीं है लेकिन जो हम कोर्स कवर करेंगे उसमें है आवाज आ रही है अब सबको रिप्लाइ कर दें क्योंकि किसी ने भी बोला है कि आवाज नहीं आ रही अच्छो जी आ रही है जी फिसान ठीक है ओक्यो ओक्यो खुरम नवाज अवाज नहीं आ रही है आप माइक चेक कर लें वो सरी अपना स्टीकर आपके इदर दो सबको आ रही है अच्छो जी नेक्स कुस्टिन करते हैं बाप जो है वो अपने बेटे से चोबीस साल बढ़ा है दो साल बाद उसकी एज अपने बेटे से दुगनी हो जाएगी बच्चे की आपने प्रेजन्ट एज बतानी है अब इसको भी अगर आपने मैथमेटिकली करना तो उसका एक तरीका है अगर आपने तुके लगाने है तो उसका दूसरा बड़ा असान तरीका है कि आप इसमेंसे कोई एक वैल्यू उठा लें बीस उठा लें बीस अगर प्रेजन्ट एजए बच्चे की आज तो उसमें दो एड़् कर दे तो बाइस होजेगी ठीक है बाइस का डबल करें बनता है फॉटी फॉर तो बाइस और फॉटी फॉर में चोबिस का फरक नहीं निकल रहा इसका मतलब है उसकी उमर बीस नहीं है आज कल आप दूसरी वैल्यू उठा लें बाइस और बाइस अगर आज एज है तो कल एज कल मतलब दो साल बाद 24 होगी बाप की दो साल बाद होगी डबल उससे 48 तो डिफरेंस भी 24 निकल रहा है यह तो एक डिरेक्ट तरीका अगर आपने सॉल्वोड करना लेकिन हम इसे प्रॉपर मेथट से सॉल्व करते हैं अज़ को आज आ रही है कुछ को नहीं आ रही है अच्छा जी अच्छा अमैनिस 24 यह ओलर देनी सन इन तो यह जिस एज विट विट वाइस एज ट्वाइज विट आज आज पिस टी एज आज सन the present age of his son is what ठीक होगे जी अब आप बेटे की एज अगर X है बाप की एज यहाँ पर X में 24 जमा करने से आ रही है दो साल बाद बेटे की एज X प्लस 2 हो जाएगी बाप की एज X प्लस 26 24 प्लस 2 जो के 26 बन जाएगा यह आगी जी आपकी present age यह आपकी आगी after two years after two years यह सन की एज X प्लस दो और यह बाप की एज है X प्लस 26 अब यह X प्लस 24 की दर से आगा है यह वो 24 साल उससे बढ़ा है अच्छा जी X प्लस 2 अब बेटा बाप जो है वो अपने बेटे से दुगना बढ़ा है जब आप दो चीजों को इक्वल करते हैं जिसमें से एक छोटी होती है इस वक्छोटा कोन है बेटा बाप बढ़ा है दोन्नों को इक्वल टू साइन के इधर उधर लाना है तो आप टू को मल्टिप्लै करेंगे या जिस चीज़ को भी मल्टिप्लै करना है आपने छोटे वली साइट से ताके वो बढ़ी होके इक्वल टू के बराबर आजाए यानि उसके इक्वल आजाए आप हमेशा छोटी साइट को जैसे अगर आपने छे और तीन को बराबर करना है तो टू किस साइट पर मल्टिप्लै करेंगे लफ्ट एंड साइट पे छोटी साइट पे ताके ये इक्वल टू जिस्टिफाई हो सके हमेशा मल्टिप्लै करेंगे तो आप छोटे वली साइट पे करेंगे जमा करेंगे तो छोटे वली साइड पर करेंगे लेकिन माइनस करेंगे तो बड़ी साइड में से माइनस करेंगे तब बात बनेगी लेट सपोज इसी तीन और छे में से हमने तीन माइनस करना हो तो इस में से माइनस करेंगे तो यह तो एक्वल नहीं रहेगा X प्लस 26 ये X इदर आके माइनस हो जाएगा अकेला X रह गया दो X में से एक X निकला 26 में से 4 निकले 22 रह गया आपके 22 आपने क्या सपोज ची थी present age of son present age of father was X प्लस 24 तो अगर आपने बाप की भी निकाल नहीं हो तो वो 46, 24 हैड करने से निकलाएगी अच्छा जी टाइम क्या हो जोगी लें जी ये demonstration class थी जिसमें math का कुछ हमने portion किया math के दो portion किया है उसमें उनको थोड़ा दर touch किया analytical को समझा logical को इसमें touch नहीं किया logical वन पेपर में नहीं आती logical नॉर्मली आती है आपकी CSS में फिर भी एक अदा सवाल आया था लेकिन बाकी analytical का आता है math का आता है arithmetic जिसे आप कहेंगे और जिनोंने 24 तरी को या 25 तरी को जिनका पेपर है उसकी description आपको चैट में available होगी आप उदर से देख ले और अपना ह्याल रखिएगा दौव में याद रखिएगा अलाने के बाहन